कुछ कुछ चीजें जो है वो बता दूँ आज, इसके पहले कि हम लोग अपना जप शुरू करें। पिछली बार मैंने बोला, पूछा था कि सारे देवताओं के माथे पे चंद्रमा क्यों होता है और कई देवताओं के माथे पे होता है। दूसरी बात है, चंद्रमा, सारे जो नवग्रह हैं उनका कोरिलेशन, उनका संबंध किसी ना किसी विष्णु के अवतार के साथ किया जाता है, एक ये वाली धारणा होती है। दूसरा होता है उनका संबंध किसी ना किसी देवता के साथ होता है, ये दूसरी धारणा होती है, और दस महाविद्याओं के साथ भी होता है। तो चंद्रमा की जहाँ पे बात आती है, चंद्रमा को कृष्ण के साथ संबंधित मानते हैं, उसके अलावा चंद्रमा को शिव जी के साथ तो मानते ही मानते हैं, बिकॉज चंद्रमा का दिन और शिव जी का दिन एक ही माना जाता है। देवताओं के माथे पे जो चंद्रमा होता है उसका क्या सिग्निफिकेंस है, उसका क्या मतलब है? उसका मतलब है चंद्रमा की क्वालिटीज, चंद्रमा के गुण। चंद्रमा का सबसे बड़ा गुण होता है वैक्सिंग वेनिंग, पंद्रह दिन बढ़ता है, पंद्रह दिन घटता है। आप में से कई लोग हैं जिन लोगों के साथ स्पेशली अगर आप किसी ने भी तंत्र बाधा एक्सपीरियंस किया है या कोई भी तरह का नेगेटिविटी एक्सपीरियंस किया है, नजर कभी किसी को अगर मिला है, कुछ भी दूसरी जो दिखाई नहीं देती ऐसी चीजें, कुछ कुछ टाइम पे बहुत स्ट्रांग होता है, किसी किसी समय में, किसी किसी समय में कमजोर हो जाता है, अपने आप ठीक हो जाता है। ये क्यों होता है? चंद्रमा की वजह से। इसके ऊपर मैं एक इम्पॉर्टेंट आप लोगों को एक्सरसाइज दूंगी या होमवर्क दूंगी करने के लिए। अभी आ रहा है अमावस्या, इक्कीस तारीख को अमावस्या ही। अमावस्या के तीन दिन पहले आप लोग बुक में लिखोगे आपको कैसा लग रहा है, कैसे सपने आ रहे हैं, कैसा अनु, कैसी अनुभूति हो रही है। और उसके बाद जब पूर्णिमा आएगी, जो आएगी अब अप्रैल में, पूर्णिमा के आसपास, पूर्णिमा के पहले के भी तीन दिन, स्पेशली दो दिन ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है, तीन दिन, त्रयोदश, चतुर्दश और जो पूर्णिमा होता है, उस दिन भी आप लोग जो है लिखोगे कि आप लोगों को कैसी अनुभूति हो रही है, आप लोग को कैसा फील हो रहा है। ठीक है, समझ गए आप लोग? आप लोगों को एक जर्नल बनानी है, एक किताब में ये लिखना है, अमावस्या है 21 तारीख को, आज होगी 18 तारीख, तो 19, 20, 21, कल से, कल से लेके 21 तारीख तक कैसा अनुभव होता है, सपने क्या आते हैं, कैसा लगता है। और उसके बाद आप लोगों को देखना है अमावस्या के आसपास तीन दिन आप लोग को कैसा फील होता है, कैसे सपने आते हैं, कैसी अनुभूति होती है। तब आप लोग को एक्चुअल चंद्रमा के क्या गुण है और सच में कितना इफेक्ट करता है हमको, ये आप लोगों को क्लियरली समझ में आएगा। और चार दिन बाद वैसे भी हम लोग नवरात्र शुरू कर रहे हैं। इक्कीस, इक्कीस तारीख को आपको क्या अनुभूति होती है और बीस इक्कीस को, और उसके बाद बाईस तारीख के बाद क्या अनुभूति होती है, ये आप लोग खुद एक्सपीरियंस करेंगे। मैं कुछ नहीं बताऊंगी बिकॉज अगर मैंने थोड़ा सा भी आप लोग को हिंट दिया तो आप लोग को वैसी ही चीजें दिखाई देनी शुरू हो जाएंगी, जो मेरा कभी भी पर्पज नहीं। मैं चाहती हूँ आप लोग खुद ये सब एक्सपीरियंस करें ताकि आप लोग दस लोग को जाके बोले हाँ यार जो लिखा है शास्त्रों में वो सच होता है।
ये मेरा एम है। उसके बाद कृष्ण के साथ क्यों? कृष्ण को पूर्ण अवतार बोला जाता है। पूर्ण अवतार क्यों बोला जाता है? कृष्ण भगवान सोलह कला संपूर्ण थे। चौसठ कलाएँ मेन होती, चौसठ कलाएँ आजकल के जमाने में मानी जाती है, पहले भी लिखी जाती थी। चौसठ कला मतलब चौसठ तरह के जो है आर्ट होते थे, कलाएँ होती थी। उसके अलावा सोलह कला मतलब सोलह इनकी जो है शक्तियाँ हैं चंद्रमा की। और ये इनमें पुष्टि आती है, तुष्टि आती है, पुष्टिदा आता है, प्राणदा आता है, ये सारी ये जो शक्तियाँ हैं, ये भगवान कृष्ण के अंदर थी।
हाँ?
इसलिए कृष्ण भगवान को पूर्ण अवतार माना जाता है।
नहीं ये लीजिए तेरी। ले भगवान।
और राम जी जो थे उनमें बारह कला थी इसलिए उनको सूर्य के साथ संबंधित मानते हैं। उनके आ, उनको जो है पूर्ण अवतार नहीं पूर्ण अवतार सिर्फ़ भगवान कृष्ण को माना जाता है because of सोलह कला। सोलह कलाओं का ये इंपॉर्टेंस है। और जब आप चंद्रमा की बहुत साधना करते हो तो एक एक करके ये वाली जो शक्तियाँ अपने आप आपके अंदर आती है। वरना चंद्रमा की साधना नहीं करोगे तो पुष्टि तुष्टि ये सब आती ही नहीं है। दुनिया में आपके पास कितना भी पैसा हो, कितनी भी सुंदरता हो, कितना भी पावर हो, अगर आप खुश नहीं है, अगर आप अंदर से प्रसन्न नहीं है, अंदर से तुष्ट नहीं है मतलब कंटेंटमेंट नहीं है तो कोई किसी मतलब का नहीं है। और योगियों ने यही समझा और इसलिए जो है वो लोग घर बार छोड़ के चले गए बिकॉज़ उनको पता था कि कितना भी आ जाए, कभी कभी शांति नहीं मिलने वाली। सच्चिदानंद बोलते हैं हम लोग हम लोग आनंद बोलते हैं राइट भगवान क्या है? सच्चिदानंद है। आनंद मीन्स ब्लिस पीस के भी ऊपर ब्लिस आनंद आनंद खुशी से भी बढ़कर है। प्रसन्न और प्रसन्न और आनंदित होने में बहुत डिफरेंस है। आनंद खत्म नहीं होता, आनंद बहुत लंबा चलता है। प्रसन्न तो मोमेंटरी होता है, अभी के लिए खुशी हो उसके बाद खत्म हो गया। आनंद आता है जब आपका दिल एक्चुअली खुश होता है। प्रसन्नता तो मतलब आज मेरे को कोई बहुत अच्छा ड्रेस दे दे, मैं खुश हो जाऊँगा। बट उससे आनंद नहीं मिलता है। लॉन्ग लास्टिंग हैप्पीनेस कभी नहीं मिलता है। तो ये वाली जो क्वालिटीज हैं, ये आती है चंद्रमा की साधना करने से। इसीलिए जितने देवी देवताओं के, देवी देवताओं के माथे पे आप लोगों को चंद्रमा दिखता है, वो लोग हमेशा प्रसन्न रहते हैं, वो हमेशा खुश रहते हैं और वो जनरली वो जो है समाधि में होते हैं, उनको पता है कि भैया सबसे ज़्यादा आनंद कहाँ से आने वाला है। वो छोटी मोटी चीज़ों में बिल्कुल भी नहीं पड़ते और इसीलिए चंद्रमा को उनके ऊपर बनाया गया। चंद्रमा सूर्य के बिना किसी भी देवता का कहीं कोई फ़ोटो जनरली होता नहीं है, जो आपको स्पिरिचुअल एवोल्यूशन के लिए चाहिए।
माँ?
चंद्रमा को हम लोग प्रसन्न कैसे करें, ये भी मैं बता देती हूँ। चंद्रमा को प्रसन्न करने के लिए सबसे पहले चंद्रमा साधना करें। आ, मैं बहुत यूरोपियंस और अमेरिकन्स के साथ आ, काम करती हूँ, साधना मेडिटेशन सेशंस करती हूँ। एक चीज जो उनके यहाँ है, new moon meditation, full moon meditation, literally मतलब मैं बोल रही हूँ, मेरे को सामने से बोलेंगे यार अभी पूर्णिमा आने वाली है, हम लोग बैठ के मेडिटेशन क्यों नहीं करते? अमावस्या आने वाली, हम लोग बैठ के मेडिटेशन मतलब ध्यान।
उनके पास इंटरेस्ट है, रुचि है, सिखाने वाला कोई नहीं, ज्ञान नहीं है। हमारे पास ज्ञान है बट रुचि नहीं है, करना ही नहीं है। अभी ट्वेंटी फ़र्स्ट आएगा अमावस्या में, आप लोग को बोल रही हूँ, आप लोग देखना आपको कैसा फील होता है। वहीं अमेरिका और यूरोप में कई लोग बैठ के ग्रुप बना के बैठ के मेडिटेशन कर रहे होंगे, न्यू मून मेडिटेशन। और आप में से कई लोग तो बाहर रहते हो, आप लोग को पता ये होता है। अच्छा, न्यू मून के लिए स्पेशली जो वेस्टर्न कॉन्सेप्ट है वो ये है कि वो लोग न्यू मून के दिन, मतलब जो अमावस्या का जो दिन आता है, उस दिन वो लोग किसी भी चीज के बारे में सोचते हैं कि हमको ये करना है। फिर जैसे जैसे चंद्रमा की शक्ति बढ़ती है, उनका ये मानना है कि वैसे वैसे जो है उनकी मनोकामना पूरी होती जाएगी, इसलिए भी वो मेडिटेशन करते हैं। मटेरियलिस्टिक होते हैं, nothing wrong with it, but कम से कम मेहनत तो कर रहे हैं, कम से कम इस ज्ञान का उपयोग तो कर रहे हैं। पूर्णिमा का जो मेडिटेशन होता है, ध्यान होता है, वो इसलिए होता है कि मेरे आसपास जितनी भी बाधाएँ हैं, ये सारी की सारी बाधाएँ खत्म हो। जैसे चंद्रमा का धीरे धीरे जो है उसके बाद अपीयरेंस कम होते जाता है, वैसे वैसे उनका, उनकी ये धारणा है कि इसके बाद हमारी जो लाइफ में जो बाधा है, जो नेगेटिविटी है, वो धीरे धीरे कम होती जाती है। वैसे ऐसा कुछ होता नहीं है, इतना आसान नहीं है। इतना आसान होता तो फिर कुंडली, ग्रह, हाथ देखना, ये सब ये सब यूजलेस होता है, आपके प्रारब्ध यूजलेस हो जाते हैं। मेरा ये बोल, मैं ये बोलना चाह रही हूँ कि भैया आप लोग देखो तो कि पूर्णिमा के दिन जप करके, अमावस्या के दिन जप करके होता क्या है। जब पूरी दुनिया कर रही है, हम हिंदुस्तानी लोग, हम लोग भारतीय लोग ने ही क्यों छोड़ दिया, अपना ही कल्चर छोड़ दिया। और इसलिए मैं बोल रही हूँ कि 21 तारीख को अमावस्या के दिन आए, अमावस्या के दिन आप लोग जरूर ध्यान एंड ध्यान करें। जब तो आप लोग करोगे करोगे, ध्यान करें, ध्यान करें, अनुभूति करें और फिर बताएँ, और ग्रुप में बताएँ, ताकि जो आपको एक्सपीरियंस हुआ है वही एक्सपीरियंस दूसरे को हो रहा है कि नहीं। या 10 में से 3 लोगों को अगर सेम एक्सपीरियंस हो रहा है और आप लोगों ने आपस में बात नहीं की, मतलब एक्सपीरियंस सही है। क्योंकि कई बार ये भी लगता है मेरा भ्रम तो नहीं है, तो ये भ्रम है कि नहीं है कैसे पता चलेगा? जब आप लोग आपस में एक्सपीरियंस शेयर करोगे। इसलिए मैं एक्सपीरियंस शेयरिंग पे इतना इम्पोर्टेंस, उसको इतना इम्पोर्टेंस देती हूँ। तो अब आप लोग ये वाला एक्सरसाइज करोगे प्रसन्न, चंद्रमा ग्रह को प्रसन्न करने के लिए। ऑफ कोर्स सबसे पहले साधना करें चंद्रमा ग्रह की, बहुत बहुत जरूरी है। चंद्रमा ग्रह को प्रसन्न करने के लिए स्पेशली अमावस्या की साधना और पूर्णिमा की साधना अनिवार्य है, ये आपको करनी ही करनी है। अमावस्या और पूर्णिमा के दिन आप नहीं छोड़ सकते हो चंद्रमा साधना। उसके अलावा रुद्राभिषेक करने से या विष्णु सहस्त्रनाम करने से, ये दोनों कर से, कर, करने से जनरली नवग्रह सारे के सारे प्रसन्न होते हैं, पर रुद्राभिषेक करने से चंद्रमा की जो आ, कमियाँ हैं आपके कुंडली में वो धीरे धीरे चली जाती है।
और अगर आप रोज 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 रुद्राभिषेक करो तो धीरे धीरे चंद्रमा का जितना होता है, चंद्रमा से जितने आपको जो साइड इफेक्ट्स, बैड इफेक्ट्स मिलते हैं वो सारे के सारे हट जाते हैं। इसलिए रुद्राभिषेक बहुत पावरफुल है। उसके अलावा मोती पहने, मोती पर कैसे पहने, कौन सा पहने, कब पहने, उसके लिए फिर आपको अलग से बात करनी पड़ेगी, वो मैं ऐसे कॉमन नहीं बताऊँगी। दूसरी बात है, कई बार ये भी होता है कि आप लोग ज्योतिष के पास जाते हो, वो बोलता है, ये आप लोगों में से कई लोगों ने सुना होगा, हाथ उठाना जिसने इसने सुना है, या बोलना अनम्यूट करके, आपका चंद्रमा कमजोर है मोती पहनो, ऐसा कई बार ज्योतिष लोग बोलते हैं। ये सबसे बड़ी गलत चीज है। चंद्रमा कमजोर है मोती पहनो, दूसरा ग्रह पता चला मंगल स्ट्रांग है या कुछ और सूर्य स्ट्रांग है, वो जो है आपके चंद्रमा के, आप कितना भी मोती पहन लो, कितना भी महँगा, चंद्रमा का कोई इफेक्ट नहीं पड़ने वाला। इस केस में क्या करना चाहिए, मोती दान कर दो। उसके बाद अमावस्या के दिन अगर आपको स्पेशली तंत्र बाधा है या आपको आ, जो नए अज्ञात जो शक्तियाँ हैं वो आपको बार बार परेशान कर रही हैं, सपने में जो है पितर आ रहे हैं, ये सब आ रहे हैं, तो अमावस्या के दिन कम से कम पाँच लोगों को, ग्यारह लोगों को, जितने और कुछ नहीं हो सकता तो एक ही इंसान को, और कुछ नहीं हो सकता एक ही चॉकलेट दे दो, छोटा सा यार पाँच, मतलब जो भी पचास पैसे का चॉकलेट दे दो, कुछ भी दे दो, पर सफेद रंग का, सफेद रंग की वस्तुओं का दान करना चाहिए अमावस्या के दिन, स्पेशली अगर आपकी नेगेटिविटी बहुत ज्यादा है और आपकी फैमिली में पितर दोष होगा, हंड्रेड परसेंट ये सारी की सारी चीजें आएँगी आएँगी। पितर दोष हटाने के लिए भी अमावस्या के दिन लोगों को अन्न का दान करना बहुत जरूरी होता है। अन्न दान के अलावा पूर्णिमा के दिन जो है आप खीर का अगर दान करेंगे, चंद्रमा के जैसे धीरे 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 आपके घर में धन की वृद्धि होगी। चंद्रमा साधक के पास धन बहुत आता है और सुंदरता बहुत आती है। पैसा तो आप फिर भी कमा लोगे, पर सुंदर बच्चे, सुंदर शक्ल, ये बहुत पुण्य से मिलता है। ये मिलता है जब आप आपके आसपास सब लोगों को खुश करते हो। जब आपके आसपास हर कोई खुश होगा, आप भी अंदर से खुश होगे, इस जन्म में भी सुंदर होगे, अगले जन्म में भी सुंदर ही पैदा होगे। और ये मिलती, ये होती है चंद्रमा की कृपा, शुक्र की कृपा। इसलिए पूर्णिमा के दिन खीर चढ़ाएँ, दूध चढ़ाएँ और जो भी सफेद कपड़ा, सफेद वस्त्र चढ़ाएँ। और अमावस्या के दिन आप जितने लोगों को खाना खिला सकते हैं उतने लोगों को खाना खिलाएँ। धीरे धीरे आपका चंद्र से रिलेटेड जितना भी प्रॉब्लम है वो सारा खत्म हो जाएगा। घर के अंदर शांति आ जाएगी सबसे पहले, because चंद्रमा एक होता है मंगल का जिसमें लड़ाई होती है, सूर्य का जिसमें लड़ाई होती है, चंद्रमा में ये होता है कि घुटे जा रहे हैं, घर के अंदर भले लड़ाई नहीं हो रहा, पर घर के अंदर हर इंसान जो है वो अनहैप्पी होता है, दुखी होता है। कोई रीजन नहीं मिलेगा आपको, यार मैं दुखी हूँ क्यों। ये होता है जब चंद्रमा कमजोर होता है।
इसको स्ट्रॉन्ग करने के लिए ये वाली चीज है जो मैंने बताया है, चंद्रमा का जप, रुद्राभिषेक, दान सफेद वस्तुओं का, पूर्णिमा अमावस्या के दिन डेफिनेटली दान, और आ, ये ये और पितरों को अर्घ देना अमावस्या के दिन, ये सब धीरे धीरे जब आप करेंगे तो आपके चंद्रमा जो है बहुत स्ट्रांग हो जाता है। अब मैं इंग्लिश वालों को समझा दूंगी। Last time
Okay, I have personal deity also, but you know, I get attracted like Durga ji, Shiv ji. So जब हम इतना साधना कर रहे हैं, isn't there like अपने जैसे नवग्रह का भी आप जैसे करवा रहे हो कि भाई आपकी ये जो प्रॉब्लम है एक एक ग्रह का वो भी सॉल्व हुआ and you become a better human being. The whole thing is about human revolution, that we become better human being and things will start changing. So isn't there one uh, sadhana which uh, you know where we can, you know, everything can be granted to us?
तो इसका मैं जवाब देती हूँ। Everybody is read the Mahabharata and Ramayana, everyone pretty much, और एटलीस्ट थोड़ा बहुत स्टोरी पता है। Uh, now I will give you just one example. Uh, Ram and Krishna, they were not normal human beings, right? They were all incarnations of Vishnu. Yes.
Ji.
When you go to Rameshwaram, वहां पे नवग्रह का जो एक समुद्र के अंदर लॉर्ड रामा हैज एस्टैब्लिश्ड नवग्रह। अगर किसी को हिंदी में चाहिए तो मुझे, जब आप रामेश्वरम जाएंगे, नवग्रह को जो है समुद्र में स्थापित किया है राम ने। सेम थिंग कृष्ण की रथ यात्रा शुरू होती है, Krishna Rath Yatra start from Gundicha, which is the temple of Navgrahas. And like I said, the thing, it is not that, you know, Krishna or Vishnu or Shiv cannot surpass Navgrahas, but it is the universe. When, when the world, when society is functioning, you need police, you need army, you need air force, you need navy, you need a president, you need a prime minister. Now, what is the point of having a cabinet of ministers? In your house, you need a cook, you need a cleaning maid, you need a tutor, you need this. We have given different, different department. ऐसा नहीं I can't teach my daughter or my son whatever they are studying, but I have other things to do. I need more people. So certain departments are given to somebody. So when I also go to my child's class, मैं उसके बच, उसकी टीचर को क्या बुलाऊंगी? मैम बुलाऊंगी। I never call my teachers, uh, my children's teacher by their name. I have to give them respect because they are teaching my children. I may be more educated. I may be better off, but that is same thing happens with Navgrahas. So ये नवग्रह जो दिए गए हैं, नव नवग्रह है तंत्र में तो there are so many, there is yaksha, there is dakinis, there is so many, they get, there is yoginis. बहुत जल्दी जल्दी प्रसन्न होती है, बहुत जल्दी जल्दी आपको जो है सिद्धियां देती हैं। Of course I am not going to take you to those, वो सब करना नहीं है, but I am just saying हर एक को एक डिपार्टमेंट दिया गया because naturally अगर मुझे पढ़ाई कराना है, मेरे को तीन बजे भी क्वेश्चन पूछना है, if I ask the tutor, the tutor knows better than me, I will have to still go through the book. और आप मुझे हर बार हर बार I can not give that much time. जिसको जो डिपार्टमेंट दिया गया है उनको वो रिस्पेक्ट देना होता है, because अगर वो वाला डिपार्टमेंट हिल गया तो सृष्टि नहीं चल पाएगी।
This is the whole reason, this is why we have to give importance. दूसरी बात है टू कनेक्ट, ये जो आपने क्वेश्चन पूछा कि एक मंत्र से नहीं हो सकता है, शिव जी सब कर सकते हैं, गुरु सब कर सकते हैं। एक सिंपल सी चीज, मेरे पास आओ, I know, I know astrology, you come to me, I can tell you whatever you want to. You, you, ये मैंने एग्जाम्पल दूसरों को भी बोला था, आज मैं ये एग्जाम्पल फिर से दे रही हूँ। You call me to your place, okay, you give me, Poonam ji please अपने आप को म्यूट कर लीजिए। Poonam ji please mute yourself, I can't even see it here. Okay, मैं आपके घर आती हूँ, supposing you have some work with me, मैं आपके घर आती हूँ, okay, I come to your place because there is something, um, so whatever the reason is, I come to your place. Now when I come to your place, I will have to eat what you offer me. Yes or no, Jaya ji?
हाँ दीदी बिल्कुल।
Yes, and you can only offer me what is in your kitchen or what you can afford to buy.
Yes, absolutely.
There, I can't come to your house and send my, you know, send Vandana, yaar, Vandana wahan se San Francisco se send me peaches. Can't work like that. I am at your place. I have to eat whatever you give me. I have to sit on the sofa or the floor, wherever you make me sit, because it is your house, it is your territory. वहां पे मेरा कुछ नहीं चलता है. I cannot do anything. And I have come to your house. So naturally, I am the one who needs it. You may, you may call me several times. I will only come to your house out of my free will or if I need something from you. Yes? Same thing happens with all the avatars.
Yes.
Whether Krishna or Rama or Vaman or Parshuram or Varaha, they all came on earth to fulfill some task. They all came on earth to fulfill some destiny. Once they come on earth, earth pe departments are already handed, already handed over. Chandrama has this department, Surya has this department. Your soul belongs to Surya, your mind belongs to Chandra, your brain belongs to Budh. Sab jo hai divided hai. So even when the gods, when the incarnations enter their territory, they have to give them importance. And when the incarnations, when gods have to give them, have to have to give them importance, what do you think we are? When Lord Vishnu has to worship them, when the, what do, what are we? And इसीलिए महाभारत युद्ध के पहले बगलामुखी साधना कराई गई पांडवों को। When you go to Kangra, you know there is a Baglamukhi temple which was established by Pandavas. You go to Yogini temple, Yogmaya यहाँ आके बैठी है, इनका कुछ ना कुछ रीजन होगा।
Yes.
कृष्ण को भी बचने के लिए, लॉर्ड कृष्ण वाज बॉर्न, एक सिंपल सा चीज मुझे बताओ, Lord Krishna was born as a baby, Kans was going to kill him, उनको ये पता ना लॉर्ड कृष्ण साक्षात विष्णु, बच्चे पैदा हुए, उठ पैदा होते ही सीधा कंस को क्यों नहीं मार डाला?
क्वेश्चन तो है। और सातवें नंबर पे क्यों? पहले नंबर पे कृष्ण ने आके कंस को क्यों नहीं मार दिया? Why even wait for seven murders? This is the this is the play of planets. You cannot bypass the laws of universe. The laws exist for a reason. Your karmas, you cannot just extinguish like that. So there is no one mantra. If there was one mantra, then even Arjun, who was directly under the tutelage of Lord Krishna, didn't have to do Brahmastra sadhana, Baglamukhi sadhana, none of these sadhanas. Ram ko bhi, you go to Orissa, इतनी सारी उन्होंने जो है तीर्थ यात्रा की राम ने, नवग्रह को बिठाया, हनुमान जी हनुमान जी को आने की क्या ज़रूरत थी? राम अकेले कर लेते, राम तो विष्णु थे। Why did Hanuman ji come into existence? Hanuman ji है क्या? हनुमान जी को क्यों आना पड़ा? Because universal laws. We cannot bypass the laws of universe. We have to work out all of this. Krishna could not just immediately end Mahabharata. It does not happen. मैं एक बार यही क्वेश्चन हिंदी में समझा देती हूँ। जया जी ने एक क्वेश्चन पूछा कि कोई एक मंत्र नहीं है जिससे सारा का सारा सॉल्व हो जाए, क्योंकि कभी ये जप करने का मन करता है, कभी ये। जब कृष्ण और राम भी ह्यूमन पुरुष पुरुष का रूप लेते हैं, जब आते हैं मानव रूप में, उनको भी नवग्रहों की पूजा करनी पड़ती है। आप देवी पट्टिनम जाओ, चेन्नई में, सॉरी तमिलनाडु में, वहाँ पे नवग्रह की स्थापना की है राम ने। श्री कृष्ण की जगन्नाथ यात्रा जहाँ से शुरू होती है वो गुंडिच मंदिर है, वो नवग्रह मंदिर है। अगर मैं आपके घर आती हूँ, आप जैसा मुझे खाना खिलाओगे, आप जैसी जगह पे मुझे बिठाओगे, मुझे आपकी बात माननी पड़ेगी। मैं वहाँ पे किसी और के थ्रू नहीं बुला सकती हूँ। तो मैं आपके घर गई हूँ, मतलब मुझे आपसे कोई काम है, आपके सिर्फ आपके बुलाने से तो मैं नहीं चली जाऊँगी, या जो भी है, अगर मैं आपके बुलाने से भी गई हूँ तो भी मुझे आपके घर के जो नियम है वो मेरे ऊपर लागू होते हैं, मुझे उनका पालन करना पड़ता है। यही चीज सृष्टि के साथ है। चंद्रमा को मन दिया गया, सूर्य को प्राण दिया गया, बुध को बुद्धि दी गई, इनके अंडर ये ये आते हैं, चाहे वो भगवान भी हो, जब धरती पे आते हैं उनको इनके अनुरूप ही काम करना पड़ता है। वो ये वाले जो लॉज हैं, ये वाले जो नियम हैं, उनको नहीं तोड़ सकते। वरना कृष्ण पहले नंबर पे क्यों नहीं पैदा हो गए? सात हत्याएँ क्यों की कंस ने? अच्छा, कृष्ण पैदा होते ही कंस को क्यों नहीं मार डाला? जाके वहाँ वृंदावन क्यों रहना पड़ा उनको? इतना स्ट्रांग होता है। भगवान ने एक सृष्टि बनाई है, जैसे हमको अपने समाज में पुलिस भी चाहिए, मिलिट्री भी चाहिए, एयरफोर्स भी चाहिए, लीगल जुडिशरी डिपार्टमेंट भी चाहिए, वैसे ही सृष्टि के साथ है। डिपार्टमेंट है, डिपार्टमेंट हेड्स हैं, उस हिसाब से काम होता है। आप जैसा करोगे आपको वैसा ही फल मिलेगा।
जल्दी प्रसन्न होने वालों में नवग्रह आते हैं। जल्दी प्रसन्न होने में बहुत सारे और जो जिनको देवता कैटेगरी दी जाती है, भगवान की कैटेगरी नहीं दी जाती है, इनको प्रसन्न करने से जल्दी जल्दी आपके मटेरियल वर्ल्ड पे काम होते हैं। पर स्पिरिचुअल एवोल्यूशन के लिए भी मैंने बोला, ये जो नवग्रह हैं, यही आपको स्पिरिचुअल एवोल्यूशन ले, लेकर जाते हैं। आपकी आध्यात्मिक उन्नति भी बिना नवग्रह प्रसन्न हुए नहीं हो सकती, आपके चक्र नहीं जग सकते हैं। आपको इन लोगों के थ्रू जाना ही पड़ेगा। आप वरना आप करते रह जाओ, जितना जो पूजा करनी है करते रह जाओ। और आप आप लोग जो भी यहाँ आज बैठे हो, सब लोग कई सालों से जप कर रहे हो ना, फिर भी तो प्रॉब्लम का सोल्यूशन नहीं होता, तभी तो आज मेरे साथ बैठे हो। और इसमें ऐसे कितने लोग हैं जिन लोगों ने सिर्फ़ सिर्फ़ जो जो मतलब गुरुजी ने बताया जो मतलब मैंने गुरुजी की जो बातें बताई है, वो वाला नियम किया और उनकी लाइफ चेंज हो गई। कैसे चेंज हो गई? डेडिकेटेडली उन लोगों ने वो वाली साधनाएँ की, उनकी साधना है, मेरा कुछ नहीं है उसमें। तो जब आप इस नवग्रह को या जो भी सृष्टि के जो नियम है, इनको कोई भी नहीं तोड़ सकता है, इनको सबको फॉलो करना पड़ता है, सबको माँ के पेट से ही जन्म लेना पड़ता है, सबको मरना ही पड़ता है, कोई भी यहाँ पे अजर अमर नहीं रह पाता। सबको जो है जाके वैसे ही चलाया जाता है, सबके अंदर हड्डी है, सबके अंदर मांस है, सबके अंदर खून है। चाहे वो देवता भी पैदा हो, उनको भी पेट से ही पैदा होना पड़ा था, वो भी कोई आसमान से नहीं निकल गए। ये सृष्टि के नियम है, इसलिए हमको ये सारी पूजाएँ करनी पड़ती है। पूजा करने का एक नियम होता है, एक प्रोटोकॉल होता है। जैसे अगर मेरे को सपोज़ आर्मी चीफ से मिलना है तो एक प्रोटोकॉल है, मैं ऐसे ही उनके ऑफ़िस में नहीं घुस सकती हूँ। ये प्रोटोकॉल अनफॉर्चुनेटली लुप्त हो गया, लोग भूल गए। हमारे यहाँ पे गुरु के नाम पे जितना धंधा और जितना गंदगी फैला है, उतना और कहीं नहीं है। और इन लोगों ने अपने अपने हिसाब से सारी लॉज चेंज करके ये कर लो, ये कर लो, ये कर लो, ये हो जाएगा, वो कर लो, वो हो जाएगा, कुछ नहीं होता है। इसीलिए जो सही ढंग है आपको उसको फॉलो करना पड़ेगा, कोई शॉर्टकट नहीं है। शॉर्टकट इज़ ओनली गुरु। इसीलिए गुरु आता है, शिव के ऊपर भी गुरु आता है, सबके ऊपर भी, पर गुरु आपके लिए क्यों देगा? मैं आपके घर जाती हूँ, आपने मुझे एक रसमलाई दी, for example, you give me, I go to your house, you give me one rasmalai, okay? Tomorrow you call me that Chandni, मैंने तो तुमको जो है, I gave you one rasmalai, now you please give me a Mercedes, for example. Now you tell me, you gave me one rasmalai, I can give you five rasmalai or I give you nothing. You never mentioned all of this, that I am giving you this, you have to give me this. But still, because I can afford, I will probably choose to give you just five rasmalai. Why should I give you a Mercedes? But no, you give me rasmalai, you are expecting a Mercedes. Same thing happens with sadhak. थोड़ा सा जब करते हो, एक्सपेक्ट करते हो कि सब कुछ चेंज हो जाएगा और गुरु सब कुछ चेंज कर देगा। गुरु आपको उतना ही देगा जितना, और चलो गुरु ने प्रसन्न होकर आपको मर्सिडीज दे दिया, आपने गुरु को एक रसमलाई खिलाई, गुरु ने बहुत खुश होकर आपको मर्सिडीज दे दी। मर्सिडीज का खर्चा कौन चलाएगा? वो तो आपको ही करना है, उसका मेंटेनेंस, उसका पेट्रोल, उसका सब कुछ, वो तो आपके जिम्मे आएगा, वो कैसे चलाओगे? तो क्या फ़ायदा हुआ मर्सिडीज देने का? इसीलिए जब गुरु से आप जाके मांगोगे कि मेरे को मर्सिडीज दे दो, गुरु बोलेगा यार दे के भी ये नहीं संभाल पाएगा।
Same thing happened with Guruji also. I remember people used to go, this diksha, that diksha. Even if Guru gives you those dikshas, you cannot handle those dikshas. So the Guru can give you Mercedes, but you cannot maintain the expenses. You cannot maintain the car. You will not be able to find the money for fuel. Then what is the point? That is why you don't get it. You will get what you deserve, but the more you give, the more you connect, the more you will get. There is no doubt about that. Only gurus can break the laws of nature. Even gods cannot. They are not allowed to break the laws of nature. This is the reality. God is too high. ये सब तो देवता है। God is a very high concept and God तक जो जाएगा उसको कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा उसके पास क्या है क्या नहीं। वो ऐसे वो उसके दिमाग में ये सब डाउट्स आएगा ही नहीं। गॉड तक जाने वाले रमना महर्षि वगैरह वो सब छोड़ देते हैं उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता। गॉड तक जाने वाले को ना मतलब ना मेरे को मैं मैं भी बोल रही हूँ मेरे को भी थोड़े दिन के बाद I will not be interested in taking classes और anything because if you are interested you will yourself go and do whatever is to be done. You have to do your own sadhana. Any other question, Jaya ji? I hope this answered your question.
Yes didi thank you so much.
<laughs> Anybody else? Any question? Wind up करें सेशन?
दी
हाँ हाँ बोलो। हाँ।
दी अ, जो भगवान जी के उस पे चंद्र लगता है वो मोस्टली कहते हैं वो अष्टमी का चंद्र होता है। तो ऐसा क्यों वो पर्टिकुलर कि वो अष्टमी का ही चंद्र होता है?
अष्टमी का चंद्र इसलिए होता है इसका। Very good very nice
और कल भी मैं जब गुरु मंत्र कर रही थी तो मुझे गुरु जी दिखाई दिए थे और बाला त्रिपुर सुंदरी बड़े मतलब कमल पे बैठी हुई आराम से दिखी थी।
very nice very nice बहुत अच्छा अनुभव है। आ, हम लोग नवरात्रि की साधना शुरू करेंगे ट्वेंटी सेकेंड से बाईस तारीख से सुबह के नौ बजे नौ से दस बजे तक हम लोग कम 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 करेंगे because सवा लाख तो फटाक से खत्म हो जाएगा। नौ से दस बजे तक एक बार इंग्लिश में बोल देती हूँ we will be starting Navratri sadhana sadhana from twenty second um, morning 9 to 10:30 which is the Saturday timing. Other than that, 21st is Amavasya, new moon. Try and do as much Chandrama sadhana as possible. Try and donate something white to wherever you can. 21 तारीख को अमावस्या है, आप लोग सफ़ेद रंग की कोई भी चीज जो है दान करेंगे और चंद्रमा की साधना करेंगे और पितरों को अर्घ देंगे। फिर 22 तारीख से हम लोग जो है नौ से साढ़े दस, नौ से दस प्रेफरेबली हम लोग अपना जप शुरू कर रहे हैं। ठीक है? हनुमान जी का, हनुमान जी का।
हम लोग हनुमान हनुमान जी का कर रहे हैं।
और बाईस तारीख को twenty second everybody will sit, जिसको जिसको अपनी बाधा हटानी है सब लोग एक एक कोकोनट लेके बैठेंगे। Twenty second those who want to remove obstacles from their life will sit with a coconut.
Okay, any
Do we continue the do we continue the forgiveness meditation or?
you should continue the forgiveness meditation. Forgiveness के बाद जब तक हमारा वो नहीं शुरू होता है Mars, continue with this meditation. फिर मार्स जब शुरू होगा then we will focus on other things.
Okay, thank you.
Oh, this
ठीक है, हाँ.
And red.
week we are do still doing we're still doing Chandra Sadhana.
Hello.
We are doing Chandrama till 21st because 22nd onwards we will start Hanuman Jap and it is only 3 days, so no point in changing the man-, mantra now.
Hello.
हाँ, हाँ.
Okay.
Uh, Didi, but reflection 5 minutes is helping the most, I think, to me. I don't know about others.
That, that is the whole point. This reflection 5 minutes अभी तो शुरुआत है. अभी when we do the other grahas तब देखना कैसे कैसे इफेक्ट होता है. Then you will never come and question कि नवग्रह करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए. And I want you people to experience because आप लोग experience नहीं करोगे बुक से पढ़ के तो यार कुछ भी बता।